जोहार। nayidishayein में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ निधि कुमारी। कहते हैं बिना अपनी संस्कृति और उत्पत्ति की जानकारी के मनुष्य जड़ बिन वृक्ष के समान है और कला वो धागा होता है जो पीढ़ी दर पीढ़ी हमें एक दूसरे से जोड़ता है। अगर हम झारखंड के परिप्रेक्ष्य में कला की बात करें तो छऊ नृत्य को से हम सभी परिचित हैं। सरायकेला में इसका सृजन हुआ है और कहा जाता है कि सत्रहवीं शताब्दी आ, वो वक्त था जब हम इस कला से परिचित हुए थे। आज हम आपको स्टूडियो में एक ऐसे खास मेहमान से मिलवाने वाले हैं जिन्होंने अपना पूरा जीवन इसके प्रचार प्रसार और इसके संरक्षण में आम, समर्पित कर दिया। इनके कंट्रीब्यूशन के लिए इन्हें संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। हम अपने स्टूडियो में स्वागत करते हैं तपन पटनायक जी का। तपन जी, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, जोहार।
जब हम छऊ नृत्य की बात करते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि हम जब हम इसे अपने सामने देखते हैं तो हम सब बहुत ज़्यादा प्रभावित होते हैं, सबको बहुत दिल से छू जाता है। लेकिन इसकी जानकारी, इसके इतिहास की अगर हम जानकारी की बात करें तो अभी भी हमारे खुद के राज्य में ज़्यादा जानकारी नहीं है इसे लेके। हम आपकी कंट्रीब्यूशन पर आएंगे, लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि थोड़ा सा हम छऊ, क्योंकि तीन प्रकार के छऊ होते हैं, तो इस नृत्य के बारे में और इसके जो प्रकार है उसके बारे में थोड़ा दर्शकों को बतलाया जाए।
देखिए, जब हम छऊ की बात करते हैं, भारतवर्ष में कई संस्कृति हैं, कलाएं हैं। तो भारतवर्ष की जो अपना प्राचीनतम हमारा थाती रही है, उस थाती में से एक थाती है छऊ, जो हम लोग अति प्राचीन संस्कृति कह सकते हैं, क्योंकि ये छऊ बहुत ही पुराना है।
हम्म।
पहले जैसे कि सरायकेला, जैसे सरायकेला को पहले षोडश कला कहते थे, सोलह कलाओं में परिपूर्ण। उसके बाद वो हुआ सड़ई कला, जो प्रोनाउंसिएशन होता है उड़िया लोग का, वहाँ ज़्यादातर उड़िया लोग निवास करते हैं।
हम्म।
उसके पहले तो नाम था साले घुटू।
हम्म।
साले घुटू मतलब साल वृक्ष का पेड़ और जंगल झाड़, जैसे अभी हमारा झारखंड है वैसे जंगल झाड़ था। हमें खुशी है कि उस टाइम उसको ब्रिटिश भी या मुगल भी वहाँ तक नहीं पहुँचा था सरायकेला में। तो वहाँ लोग जब राज्य की स्थापना हुई, हाँ, सोलह सौ बीस से सोलह सौ पच्चीस के अंदर में, आ, तो बूढ़ा विक्रम सिंह जो बारह सौ पाँच में हम लोग का चक्रधरपुर जो पोड़ाहाट डिवीजन बोलते हैं उसको हम लोग राजधानी कहते थे राजाओं का। तो वहाँ से बारह सौ पाँच में उनके एक बूढ़ा विक्रम सिंह आकर के सरायकेला राज्य घराना का स्थापना किया।
हम्म।
उसके स्थापना के कुछ साल बाद उनके छोटे भाई को खरसवां का राज दिया गया। तो राज दरबार में ये होता है कि जो राजा होते हैं, हम लोग मानते हैं कि जो राजगद्दी पर बैठते हैं वो विष्णु अंश होते हैं, ऐसी हमारी मान्यताएं हैं।
हम्म।
क्योंकि जैसे कि राजा राम, दशरथ, तो ये भारतीय जो है हमारा एक सनातन पद्धति पर चलती आई है। और सनातन मतलब केवल हिंदू ही नहीं है, जो हिंदू एक तो हमारा धारा है, पद्धति है, और उसी में से एक छऊ है।
हम्म। हम्म।
छऊ एक ऐसा चीज़ है कि ये भगवान शिव की योग, भगवान शिव की योग जो है 108 उनके करणे हैं, 108 उनके नाम हैं, उसी नाम के कारण ही हम लोग का छऊ बना है। और हम लोग शिव और शक्ति को आराधना करते ही छऊ नृत्य का प्रारंभ करते हैं। जैसे कि सरायकेला में जब राज परिवार आया उसके पहले केवल नृत्य होता था।
हम्म।
ऐसे कहा जाता है कि जब कोई चीज़ नहीं था तो एक ही चीज़ था कि नृत्य, भाव।
हम्म।
जब हमारा बोली भी नहीं था उस टाइम, हम लोग बोलते भी नहीं थे, उस युग की बात करते हैं जो हम लोग किताब में पढ़े हैं, या मेरे गुरुओं ने कहा कि उस ज़माने की बात है कि जहाँ पर हम लोग कुछ नहीं था तो नृत्य विद्यमान था।
हम्म।
ये नृत्य के माध्यम से ही हम लोग लोगों को और अपने ओर आकर्षित करते थे या उसको इंगित करते हैं, जिसके लिए हम कह सकते हैं कि वहीं से ही मुद्रा का नाम आया है।
हम्म।
क्योंकि हम लोग हाथ में जैसे बोल कुछ नहीं बोल नहीं सकते थे, मुंडी हिला रहे हैं ऐसे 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 करके, तो अपने ओर ला रहे हैं, तो उसका एक शिरोभेद, जब ए ऐसे कर रहे हैं, आँख का भुरकुटी तन रहा है, तो लोग कोई बोला क्या ऐसे कर रहे हैं, तो उनको हम लोग देख रहे हैं कि भाई दृष्टि भेद है, है ना।
हम्म।
जब हम लोग शरीर को ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो हम लोग ग्रीवा भेद दिख रहे हैं। तो ये शिरोभेद, ग्रीवा भेद, दृष्टि भेद, ये जितने भी भेद हैं ये नाट्यशास्त्र से है। ऐसे हमारे जैसे चार वेद हैं, चार वेद से साम वेद और ऋग्वेद जो होते हैं, जो हमारा संगीत और साहित्य को बताते हैं। और कहा जाता है कि मनुष्य में जब ये चार वेद ना रहे तो मनुष्य की जो मनुस्मृति है, जो उसका जो अपने मनुष्यता का जो ये होता है, क्या बोलते हैं, एक हम बोलते हैं ये बहुत अच्छे इंसान है, वो मनुष्य की भाव प्रकट नहीं होता है। तो कला भी एक साधना है, और ऐसी साधना कि किसी को मान के ही साधना किया जाता है। जैसे कहते हैं ना कि हम्म, अहिंसा ही परम धर्म जिसे बोलते हैं, लेकिन उसके नीचे वाला क्या लिखा हुआ है?
हुँ, हुँ।
अगर आपको धर्म की रक्षा करना है तो हिंसा करना भी पड़ता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
धर्म की रक्षा करने के लिए हिंसा भी करना पड़ता है। हिंसा मतलब मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आप त्रेता युग में रामायण की कहानी पढ़ें तो राम को क्यों वनवास दिया गया और जितने मुनि ऋषि जंगल में थे, जो असुर संप्रदाय के जो थे, मतलब जो तमोगुण के लोग थे, उन लोग उनको बहुत तंग करते थे, तो उनके ला मतलब नाश के लिए ही राम ने गया, लक्ष्मण जी ने गए, प्रभु राम ने वहाँ जंगल गए और वहाँ ये दिखाया, प्रेम का संदेश भी दिया कि हम सब एक हैं, सबरी के जूठा बेर भी खाए राम ने।
हुँ, हुँ। सर ये चीज़ छऊ में भी जैसे जब हम छऊ की बात करते हैं तो उसमें भी एक चीज़ बताया गया है कि जनरली जो इस नृत्य के ज़रिए जो कहानी हम दर्शाते हैं वो अक्सर जो हिंदू पौराणिक कथाएँ हैं, रामायण हो गया, महाभारत हो गया, या फिर समाज जो हमारा समाज है, सामाजिक जो हमारी संरचना है वो भी कुछ है जो हम इस नृत्य के द्वारा दर्शाते हैं। तो ये तो खैर हमने सुना है, लेकिन हम चाह रहे हैं कि थोड़ा विस्तार में अगर आप बताएँ कि छऊ के ज़रिए क्या-क्या प्रकार हैं या किस-किस पहलुओं को दर्शाने की कोशिश की जाती है?
देखिए, जैसे छऊ हम बोले ना राजघराना में हुआ, तो पहले हमारा अखाड़ा सिस्टम चलता था।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो सरायकेला राजघराना में पहले अखाड़ा बना, एक अखाड़ा बना नयागढ़ अखाड़ा, नया मतलब जो नया बना है, गढ़ मतलब टीला जो हम लोग का राज पैलेस होता है, और एक बना पटनायक घराना।
हुँ, हुँ।
पटनायक घराना जिसको ओमिनो शाही बोलते हैं, ओमिनो शाही घराना भी बोलते हैं।
हुँ।
तो दोनों घराना बने और दोनों घराना बनने के बाद इन्होंने उस देवताओं को माना, जैसे कि नयागढ़ ने भैरव जी को माना और पटनायक घराना ने माँ झुमकेश्वरी को माना, मतलब शक्ति को माना।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो यहाँ शिव और शक्ति, भैरव का रूप और शक्ति, ये दोनों मिल गए, क्योंकि शिव भगवान स्वयं ही नटराजा हैं और शक्ति।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो नटराजा करते हैं तांडव को शांति करने वाले कौन है? माता ही तो हैं। अगर माता नहीं रहे, लास्य नहीं रहे, तो उग्र तांडव रहे तो इधर ही नहीं रहेगा।
बिल्कुल, हुँ।
तो इसीलिए सरायकेला की जो कॉन्सेप्ट है, वह उनकी जो हमारे महान पुरोधाओं ने इसको सभी पुराने ग्रंथों से लेकर बनाया है कि ताल, ताल की उत्पत्ति, जिसे एक डमरू बज रहा है, भगवान शिव की डमरू, नाद ब्रह्म, खलू डब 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 करना, उसमें मात्रा है ना कुछ है ना समय, बजते जा रहा है।
उसको किस तरह से लय में लाया गया, जैसे कि तान, ताल, अगर हम उसको संधि विच्छेद करें, ता ल, ता फॉर तांडव, ल फॉर लास्य, तांडव और लास्य दोनों जब तक जुड़ित नहीं होंगे तब तक ताल की उत्पत्ति नहीं होगी, ना ही सृष्टि का उत्पत्ति होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए अब जब जुड़ जाते हैं दोनों तो अर्धनारीश्वर हो जाते हैं और हम लोग अर्धनारीश्वर को ही पूजा करते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो अर्धनारीश्वर का जब पूजा करते हैं तो ये वीर रस कब हो जाता है? जब शिव की हम महिमा लेते हैं तांडव का, इसीलिए कहते हैं कि मार्शल आर्ट वीर रस का नृत्य है।
हम्म। हम्म।
लेकिन कोई लोग भूल जाते हैं कि यहाँ लाशी भी है, बिना लाश के तो प्रश्न नहीं है नृत्य का कोई भी एग्जिस्टेंस होना।
हम्म। हम्म।
तो जब तांडव और लास्य जब मिलते हैं तभी जाके कोई चीज़ होता है। सरायकेला में भी वैसे ही तांडव और लास्य मिला। उसके बाद और छः घराने बढ़े, ऐसे करके आठ घराना हुआ, मतलब आखड़ा हुआ। तो वो आप बोलेंगे आप आठ अखड़ा क्या है? वो अष्टभैरव है।
हम्म।
जैसे आप देखेंगे वो तबला में उसका जो गोटी रहता है, हम लोग बोलते हैं कि वो उसका भैरव है। आठ भैरव अगर सही रूप से नहीं रहे तो ताल की लय नहीं आएगी।
हम्म। हम्म।
ये बड़ी बात है, क्या है, चूँकि Seraikela Chhau is a ritualistic dance form. ये भगवान शिव और शक्ति के द्वारा ये नटराज का ही नृत्य है और नटराज मैंने स्वयं योगेश्वर का ही नृत्य है। और इसमें से सरायकेला से उस टाइम में तो कोई अंग भंग कुछ नहीं हुआ था भारतवर्ष में, सरायकेला था। उसके बाद वो उड़ीसा में चला गया और वो क्षेत्र पूरा ही उड़ीसा का ही क्षेत्र रहा, जिसको कलिंग भी हम लोग कह सकते हैं, कलिंग का क्षेत्र रहा। आप तो आपको ये गंगा सागर तक, आपको कलकत्ता की इधर बांकुड़ा, इधर आपको इधर मेदिनीपुर होगा, ये सब तो कलिंग का ही एरिया था। कलिंग के में बहुत सारे लड़ाई भी देखे होंगे, अशोक सम्राट का चंडाशोक से वहाँ अशोक बना, वहाँ पाइका भी रहे। तो यहाँ क्या हो कि राजा लोग जो पदातिक सैनिक रखते थे, उस टाइम तो पदातिक सैनिक ज़्यादा रहते थे और ढाल तलवार लेकर के अपना रहते थे, उस वीरत्व को देखते थे। जब पहले पहले शुरुआत हुई होगी छऊ की, तो इन लोगों ने ढाल तलवार लेकर के आनंद से इन लोग कुदकने लगा।
हम्म।
तो हम बोलते हैं ना, आनंद लभते ही नृत्यम, आनंद आया, खुशी आया। जब मैंने लड़ाई युद्ध कुछ नहीं है तो क्या करेंगे सैनिक, बैठे बैठे कुछ ना तो कुछ करना होगा, एक्सरसाइज तो करना होगा, व्यायाम करना होगा। तो व्यायाम के माध्यम से इन्होंने इस सबको आनंद नृत्य करने लगा। और उस टाइम में कुछ एक मुखौटा, लकड़ी का मुखौटा बना, बांस के टुकड़ी का मुखौटा बना। ये जो आप कद्दू देखते हैं ना, कद्दू, कद्दू को भी छेदा करके पहना गया।
अच्छा। हम्म।
पहले पहले हमारे गुरुजी गुरु केदारनाथ साहू, राजकुमार सुधेंद्र नारायण सिंह देव, मेरे बड़े पापा नटसकर बनबिहारी पटनायक, तो इन्होंने बोला कि बेटा ये पहले हम लोग का बचपन में ऐसे ऐसे करते थे, लेकिन कालांतर में जी धीरे धीरे क्या हुआ कि इसको मुखौटा,
हम्म।
छऊ का शब्द जैसे कि हम लोग सांस्कृतिक शब्द छाया छाया से छऊ हुआ, जिसे प्रतिकृति प्रति आकृति प्रतिकृति को प्रतिबिंबित करना, प्रतिरूप, बहुरूप, ये बहुरूप तांडव है, एक नहीं है, बहुरूप तांडव है, बहुरूपम तांडवम, छऊ नृत्य बहुरूपम तांडव है, और छऊ छो दीर्घ दोनों मिला हुआ है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, तो दोनों जब हैं ये बहुरूपम है।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो हम लोग जैसे बोलते हैं ना, जबकि उस क्षेत्र में ज़्यादातर उड़िया लोग रहते थे, कुछ बंगाला राढ़ी बंगला कहते थे वहाँ के, जैसे हमारे आदिवासी भाई भी उड़िया पढ़ते थे पहले, हम लोग उड़िया बंगला ये लोग पढ़ते थे। तो हम लोग जैसे उड़िया में बोलते हैं नहीं, केते छवि हेबू रे, how many types of different types of pictures क्यों, उसका हम लोग बांग्ला में बोलते हैं, अरे को तो छवि होबी रे बांदर मुहा।
हुँ।
बच्चे लोग क्या जैसे आप भगवान कृष्ण को देखेंगे जब माखन चोरी करते थे और धूली खेलते थे तो कैसे उनका छवि हो जाता था, तो वो रूप लेते थे, बहुरूप लेते थे, आकार बदल जाता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
छऊ नॉन एज ए मास्क, मुखौटा, ये तो छऊ का शब्द है, आपको लैटिन पर्सोना में छऊ है, विभिन्न रूप धारण करना।
हुँ। हुँ, हुँ।
और छऊ पहन के हम अपने उस गाथाओं को प्रदर्शित करते हैं। जैसे मान लीजिए अभी हम तांडव का ही प्रदर्शित करेंगे तो तांडव की जो हमारा शिव स्तुति में है कि धगत धगत ललाट पट्ट चंद्र पा, तो धगत धगत क्या करता है, ललाट कर रहा है, तो उस तरह से हम अंग संचालन के माध्यम से, अंग संचालन के माध्यम से अपना पूरे बॉडी के जैसे हम लोग उसको दिखाएंगे।
हुँ।
छो में मुद्रा बहुत कम है। हम लोग का नंदी केशवर के जो नियम है कि अंग विक्षेप ही मुद्रा, और पाणिनि का तो अलग है और भरत मुनि जी का है, तो थोड़ा बहुत मिल एक दो इधर उधर की है, लेकिन नाट्यशास्त्र में और पाणिनि में और हम लोग ज़्यादा फॉलो करते हैं नंदी केशवर का और नाट्यशास्त्र का। वहाँ से जैसे हम लोग के यहाँ के लोग मानने लगे, वहाँ से फिर हम लोग का निकटवर्ती जो राज्य था वो था मयूरभंज, और इधर था आपका बा, बागमुंडी। तो दोनों बगल बगल में थे, काशीपुर के राजा, बागमुंडी के राजा। तो यहीं के कुछ गुरुओं ने बनमाली दास और उपेंद्र विश्वाला, ये दोनों ने मयूरभंज की ओर चल गए।
अच्छा। हुँ।
मयूरभंज जाके उन्होंने शिक्षा दिया।
हुँ, हुँ।
हालांकि वहाँ पर पहले से हम लोग करते थे, लेकिन इसको सही रूप देने के लिए, क्योंकि वहाँ भी पहले मुखौटा पहनाया जाता था, वैसे मैं राजघराना में देखा हूँ कि मुखौटा है वहाँ पर, उनका लकड़ी का मुखौटा, तो वहाँ पर इन्होंने सिखाया।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
और बागमुंडी की ओर चल दिए मेरे पूर्वजों ने, राजेंद्र पटनायक जो मेरे पूर्वज थे, उन्होंने बागमुंडी, इसका आप उल्लेख पाइएगा Doctor A N Mukherjee, doctor N Mukherjee, उन्होंने सेंसस किया था इन द ईयर 1961।
हुँ, हुँ। hmm. हम्म।
उनके उसमें उल्लेख किया कि आज से 300 साल पहले बागमुंडी के राजा सरायकेला राज पर पैलेस में आए थे और इन्होंने देखा कि वहाँ पर हमारा फरीखंडा नृत्य देखा, फरीखंडा जो मार्शल आर्ट फॉर्म है, है ना। तो मार्शल आर्ट फॉर्म देखे देख करके उन्होंने बोला कि मैं भी अपने वहाँ पर कराऊंगा।
हम्म।
तो यहाँ मैं कहना चाहूँगा कि Chhau divide into two category. One is a purely martial art form, there is no any aesthetic value, only the dance, जैसे नृत्य नृत्य नाट्य होता है।
hmm.
और जहाँ हम चले आते हैं दूसरे में, जहाँ पर हमारा थीमेटिक है, कविताएं हैं, जैसे कि हम ले चलते हैं आपको अभी वर्षा ऋतु है, तो वर्षा ऋतु का वर्णन में हम लोग किए हैं बरसा झमा झमा, तो हमारा कविताएं हैं वहाँ पर हैं।
हम्म। हम्म।
बोलते हैं कि बादल और राती मोर, कि बादल की रात में जब बिजली कड़कती है तो उसमें भावना दी कि एक प्रेमी और प्रेमिका के मन क्या होता है,
हम्म, हम्म।
नववधु और नव विवाहित लोगों में क्या होता है, क्या कि वो भी तो आकर अपने आप थिरकन हो जाता है, बहुत जोर से ये हो रहा, बादल फट रहा है, ये हो रहा है, हम बाहर मत जाइए, है ना।
हम्म।
एक लेकिन आनंद भी लगता है, कितना अच्छा बारिश है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो उस ये को लेकर के ही नृत्य बनाया गया है। जैसे हाँ।
जैसे अम, अभी छऊ के बारे में जैसे आपने बताया और एक चीज़ जैसे मार्शल आर्ट से आपने कहा थोड़ा प्रेरित है, फिर थोड़ा तांडव से भी इसको प्रेरणा ली गई है और हम जब देखते भी हैं डांस तो उसमें बहुत एनर्जी की आवश्यकता होती है। अम, इसीलिए भी मुझे ऐसा लगता है कि लंबे वक्त तक हम इस- इसे एक अम, हम कह देते हैं कि जो पुरुष हैं उनका नृत्य है, ये पुरुष ये नृत्य कर, करते हैं। लेकिन कुछ वर्षों पहले आपने महिलाओं को भी इससे जोड़ना स्टार्ट किया, आपने बच्चियों को भी छऊ नृत्य से जोड़ना स्टार्ट किया। उसकी शुरुआत कैसी हुई और अम, क्या कुछ उसका रिस्पॉन्स था और अभी क्या रिजल्ट है उसका?
देखिए, जब राज परिवार हमारा पहला हम मानेंगे उसको, हम जो राज परिवार ने इसको, जो हमारे अंतिम राजा थे वहाँ के आदित्य प्रताप सिंह दो, उनके छोटे भाई थे कुंवर विजय प्रताप सिंह दो, वो बहुत ही शिक्षित और बहुत ही ज्ञानी थे। कोई कहते हैं कि वो सुभाष बोस के दोस्त भी थे और दोस्त होने के नाते उन्होंने पूरा पढ़ाई वढ़ाई किया था, बाहर में उन्होंने पढ़ा था।
हम्म।
तो उन्होंने पहले जैसे कि हम लोग का नीला है, नीला मतलब रास नीला जैसे वैसे नीला भी होता था वहाँ पर। तो 1938 में 1938 में पहली बार royal troupe of Chhau dance Seraikela विदेश का भ्रमण किया।
अरे वाह! हुँ।
1938 में।
हुँ।
तो उस टाइम में हमारे इस भारतवर्ष में कोई भी सांस्कृतिक दल यूरोप महादेश की ओर नहीं गया था।
हुँ, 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 हुँ।
बुल्गारिया, हंगरी, टूनिसिया, है ना। उस उन्नीस सौ अड़तीस में जो हमारे जो बांसुरी वादक थे, अभी भी फोटो में है हमारा, वो हमारे थे पन्नालाल घोष,
अच्छा, हुँ।
जो महान बांसुरी वादक, आप लोग जानते हैं पन्नालाल घोष।
हुँ, हुँ।
बड़े मियाँ छोटे मियाँ उस्ताद अली खां शहनाई बजाते थे।
हुँ।
तो कहते हैं कि हमारा गुरुजी नहीं, यहाँ पर हमारा राज पैलेस में हमारे बिस्मिल्लाह खां भी आए थे, पंडित जी, भारत रत्न जो हमें। तो ये कला को इस तरह से गढ़ा गया कि एक यूनिक आर्ट बोल के इसको गढ़ा गया। तो उस टाइम में दो बच्चियाँ में लड़कियाँ गई थी,
हुँ, हुँ।
वाणी मजुमदार और ये शेफाली घोष। वो किताब में है, उस किताब में पाइएगा the Seraikela Kharsawan through the ages, वो 1931 इसमें लिखा हुआ है।
हुँ, हुँ।
तो मेरे पास भी कुछ है उसका, मेरे बड़ा बाबा भी बोलते थे, हम लोग गुरुजी बोलते थे, और मेरे परिवार के ज़्यादा लोग गए थे, बड़ा बाबा गए थे, एक मौसा लगते थे बनबिहारी महान महांती, जो नागर नागरा नागरा मतलब बड़ा बजाते थे। तो उसके बाद आने के बाद इन लोग बंद कर दिया।
हुँ।
मैं भी एक कलाकार रहा, मेरा जीवन तो अप डाउन रहा बहुत इधर उधर, फिर भी एक अपना मैंने उन्नीस सौ चौरानवे में मैंने राजकीय छऊ नृत्य कला केंद्र सरायकेला का निदेशक का भार संभाला, क्योंकि मैं पहले दूसरी जगह नौकरी करता था इरिगेशन डिपार्टमेंट में, लेकिन मुझे निदेशक का भार दिया गया सरकार के द्वारा कि आप ही आप देख सकते हो, आप ही करो।
हुँ। हुँ, हुँ।
तो चौरानवे में जब किए तो मेरा मन में रहा, क्योंकि जब गुरु जी थे, गुरु केदारनाथ साहू, वो भी डायरेक्टर थे, तो मैं सौभाग्यशाली रहा कि जहाँ मेरा गुरु जी लोग रहते थे मैं ही जाऊँगा। तो मुझको मैं मैं खुद को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मेरे बड़े बाबा नटशंकर बनबिहारी पटनायक पहला डायरेक्टर बने, फिर गुरु केदारनाथ साहब बने।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो एक मेरा सौभाग्य थी कि उनके चरणों में मैं उनका कुर्सी में जो बैठे थे मैं भी तो बैठूँ, मेरा तो सौभाग्य है उसी का।
बिल्कुल, हुँ।
तो मैंने सोचा कि जब विदेश की लड़कियाँ आती थी तो गुरुजी बोलते थे तपन, अरे वो कुछ सिखाते थे, बोला देखते रहो, ये सब सिखाते रहो, है ना। हम सोचते हैं कि भाई विदेश का लड़की लोग आके सीख के चली जा रही है और हमारे बच्चियाँ कहीं नहीं सीखती है, वो मेरा मन में था।
हुँ।
लेकिन उस टाइम में तो मैं एक कलाकार था। जब निदेशक बना तो एक हमको लगा कि नहीं, हमारे नारी सशक्तिकरण की बात ज़्यादा इन लोग करते हैं, मैं सही मायने में नारी सशक्तिकरण के नहीं होता है। तो मैं ये जो डायरेक्टर एक मैं जिस एकेडमी में था वो भारत का सबसे पुराना केंद्र है छऊ का, और एक ही मात्र केंद्र था।
हुँ, हुँ।
बाद में दस साल हुआ एक दिल्ली में बना, तो एक ही केंद्र था। तो मैंने क्या कि वहाँ के लोकल बच्चियाँ बच्चियाँ होते मेरे जैसे मेरे मझली दीदी की बेटियों को, उनके दोस्तों को लेकर के मैंने नृत्य शिक्षा दी।
हुँ, हुँ।
जब शिक्षा दी तो उस टाइम में संयोग से उस ज़िले में, उस टाइम पश्चिमी सिंहभूम जिला हुआ करती थी, तो हमारे उपायुक्त महोदय थे श्री श्रीमान अमित खरे सर, और हमारे अनुमंडल में थे अनुमंडल पदाधिकारी श्रीमती निधि खरे।
हम्म।
तो उन्होंने बहुत खुश हुआ कि भाई ठीक है आप सिखा रहे हैं, लेकिन रोज़ वहाँ के लोग, कुछ लोग ऐसे हैं ऑर्थोडॉक्स होते हैं, तो उन्होंने कहा कि ये यंग डायरेक्टर तपन पटनायक इसको हमारा परंपरा को लुप्त करते जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा कि लुप्त करते नहीं जा रहे, तो 1938 में हमारा भी बच्चे गई थी, लेकिन आप लोग छोड़े नहीं, बहुत तकलीफ होता है।
हम्म।
तो बोले भाई जब वो लोग पायलट बन सकती हैं, ट्रेन चला सकती हैं, सब कुछ कर सकती हैं, तो हम इसमें काहे नहीं कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरे विधाओं में देखिए नृत्य होता है, कलाराई पट्टू, इधर आप भरतनाट्यम देखिए, भरतनाट्यम का पहला रूप देखिएगा तो क्या था, कुड़ियाट्टम, मोहिनीअट्टम, उस, तो उसके बाद ना भरतनाट्यम बना।
हम्म।
कोई भी नृत्य किसी किसी मंदिर से ही उत्पत्ति हुई है, शिवालय के साथ ही वो भी शिव के मानते हैं। तो हम लोग जब शिव को मानते हैं तो शिव का और शक्ति का, जब शक्ति उनमें है तो क्यों नहीं कर सकते हैं। मैंने एक बीड़ा उठाया और सरायकेला के इतिहास में एक नया अध्याय जोड़ा। गाली सुना, लेकिन मुझे वो गाली का कोई फर्क नहीं पड़ा हमें।
हम्म।
अब हम खुशी हैं कि हमारे चारों ओर खरसावां शैली में भी मेरा बच्चियां करती हैं, सिल्ली में भी मेरा मानवम शैली में मेरा बच्चियां करती हैं।
हम्म।
एक बात बता दूं, जैसे कि ये क्षेत्र भूम क्षेत्र है,
हम्म।
जैसे हम लोग नवभूम बोलते हैं ना, अष्टम, जैसे नवरत्न होता है, तो अष्टभूम एरिया में छऊ नृत्य किसी न किसी रूप में विद्यमान था।
हम्म।
तो कैसे था, जैसे हम लोग बोलते हैं छो दीर्घो छो, कोई बोलता है छो में होकर छो, कोई छो, जैसे आप बंगाल तरफ में छो नाथ देखते जब करे छो,
हम्म।
मैंने हम लोग बोलते छो उफली छो टपका, उसका बात करते हैं। लेकिन हम लोग करते हैं छऊ, संस्कृत सब छऊ। और जहाँ मार्शल आर्ट हम बोले ना, फरिखंडा का जो ढाल और तलवार है, उसमें हम लोग का गुरुओं ने व्याकरण बनाया। जैसे नाट्य शास्त्र में 108 करणे हैं, उसी प्रकार हम लोग का उफली टोपका डिया चाली, छत्तीस उफली छः चाली, ऐसे करके बनाया। अगर छत्तीस को हम लोग तीन भाग विभक्त करते हैं कितना होता है, 108 होता है।
हम्म।
वो कहाँ से लिए? ये दैनिक जीवन में हमारा जो इस क्षेत्र में दैनिक जीवन में जो हम लोग करते हैं अपना दिनचर्या, जैसे एक महिला क्या करती है दिनचर्या हमारे, एक महिला क्या करती है, सुबह उठती है तो अपना आंगन को झाड़ू देती है, घर को झाड़ू देती है, गोबर लीपती है, फिर अल्पना देकर ये वो तुलसी मैया के चरण देती है, फिर नहा करके आती है तो बाल कैसे झाड़ती है, तो उसकी वर्णन हम लोग उस तकनीक व्याकरण के माध्यम से क्या है, जिसे बोलते हैं ना उपली हम गोबर कूड़ा, कैसे गोबर कुढ़ाए हम लोग, फिर उसको कैसे लीपे हम लोग।
हम्म। हम्म। हुँ, हुँ।
ये ग्रामांचल, जैसे ग्रामांचल में जैसे आप लोग ढेंकी शब्द सुने होंगे, यहाँ सबको जैसे ओखल भी बोलता है, तो ढेंकी है, तो ढेंकी से हम लोग क्या करते थे, चावल निकालते थे।
हुँ, हुँ।
चावल निकालने के बाद उसका जो घोल बनता था वो सादा होता था, उसमें अल्पना दिया जाता था। तो ढेंकी कूटा, तो ढेंकी कर रहे हैं तो उसमें एक टेक्निक मेरा आ गया।
हुँ।
तो यहाँ जो हम लोग का छऊ का व्याकरण है बहुत ही सब मानव जीवन से जुड़ी हुई है।
हुँ। हुँ, हुँ।
नाट्यशास्त्र में है, लेकिन वो तो है सर्वोपरि है, लेकिन ये जो हमारा छऊ में जो है जीवन का दैनिक जीवन हम का, काम करने वाला, मैं नहाने जा रहा हूँ, स्विमिंग करने जा रहा हूँ, देखो bath in a deep water,
हुँ, हुँ। हुँ।
एक खाली नहाने जाना, एक गंभीर जलों में स्नान करा, गंभीर मतलब डीप वाटर में स्नान करना, तो उसका कैसे होगा?
हुँ, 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 हुँ।
जैसे आप दौड़ के गए कूद गए डीप में, है ना, तो उसका कैसे चलना होगा, कैसा मूवमेंट होगा।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
जैसे बोलना गंगा अवतरणम, हम लोग कान से इसे कर, कर लेते हैं, है ना, ये तो गंगा ही मानते हैं इसको हम लोग कान को, है ना।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
गंगा की लहरें कैसे हैं तो बॉडी मूवमेंट के द्वारा दिखा रहे हैं।
हुँ, हुँ।
जैसे उसमें हम लोग देखते हैं कि नहीं, जैसे अष्टनायिका का गुण है महिलाओं में, और चार चरित्र हैं, माने पद्मिनी, चित्रणी, शंखनी, हस्तनी, तो चारों में अष्टनायिका के गुण क्या क्या हैं वो भी छो में दर्शाए गए।
हुँ, हुँ।
एक राधा कृष्ण नहीं थे तो राधा कैसे चलेगी, गजगामिनी की तरह चलेंगी, लेकिन वही पार्वती कैसे चलेंगी,
हुँ। हुँ, हुँ।
बड़ी बात है, पार्वती कैसे चलेंगी वहाँ पर, ये भी तो गजगामिनी चल रही है, वो पद्मिनी चल रही है, तो वो भी अपने जैसे हम बोलते हैं ना सिंह वाहिनी,
हुँ, हुँ। हुँ।
उनका चल गजगामिनी होगा, लेकिन शक्ति रूपाणी होगी, उनका ये में होगा शक्ति का ही पुंज वहाँ से झलकता होगा।
हुँ।
तो इतने डिफरेंस। और जहाँ तक डिफरेंस की बात है, सरायकेला मानभूम पुरुलिया, पहले इसको पुरुलिया कहते थे। 2001-2 में जब यहाँ वंदना डाडेल पहली उपायुक्त रही सरायकेला में, पहली उपायुक्त बने और पहला जिला बना, तो हम लोग, मैंने कहा कि मैडम, और यहाँ चैत पर्व होता था उस टाइम, केवल सरायकेला का ही वहाँ पर चैत पर्व होता था। As a director, as a वहाँ के निदेशक, एज ए गुरु, मैं उनको प्रस्ताव दिया, काहे कि वो अध्यक्ष होते हैं, कि हम लोग क्यों ना इसको महोत्सव का रूप दिया जाए।
हुँ।
तो क्या करोगे महोत्सव में? नहीं, और भी जो हमारा शैलियाँ हैं विद्यमान हैं यहाँ पर, मानभूम शैली है हमारे निकटवर्ती, अभी तक उसको मान्यता तो नहीं मिली है, लेकिन हम तो खरसवां छऊ बोल के जानते हैं।
हुँ, हुँ।
खरसवां छऊ है, मयूरभंज छऊ है, और हमारा सिंगवा छऊ भी नया नया पनप रहा है, और इधर पुरुलिया छऊ है। तो मतलब मैडम ये पुरुलिया तो नहीं है, ये मानभूम है। आपको जो अष्टभूमि एरिया बताया था ना, जैसे मयूरभूम, मयूरभंज हो गया, सिंहभूम जो कोल्हान क्षेत्र हो गया, वीरभूम, शिखरभूम, धरभूम, धालभूम, ये वीरभूम जाते हैं ना, मानभूम।
हुँ, हुँ।
तो ये क्या है, ये अष्टभूम एरिया में जितना भूम एरिया है, चूँकि वहाँ भूम एरिया मैंने पहले भूमि संप्रदाय के लोग, द लैंड ऑफ लायन जो हम लोग भूया बोलते हैं ना, भूया संप्रदाय के लोग ही राज करते थे।
हुँ, हुँ।
1620 के पहले इसे जगन्नाथ भूया, भूया मतलब जो लैंड ऑफ लायन होते हैं, तो उन लोग का राज था। तो ये सब भूमि, ये लोग कुछ ना कुछ रूप में अपना नृत्य करते थे। ढाल तबला पकड़ लिया, पत्ता पकड़ लिए पत्ता, और पत्ता के मैं आनंद में नाचने लगे।
हुँ, हुँ।
क्या हो रहा है, नहीं नाच हो रहा है, लेकिन उसमें कोई आपका ये नहीं है, खाली एक, एक अरे वीर रस में लोग खाली ढाल तलवार चला रहा है, कुछ तो नहीं है इसमें। हम लोग को जो सेंटिमेंट है, रसस है, एक तो मान लीजिए शांत रस छोड़कर आठ तो रस है हमारा, आस जो सेंटिमेंट है उस रस को इन लोगों ने ये करता है, खाली आनंद ले।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, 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 हुँ।
तो इसीलिए कहीं उस टाइम में फरिखंडा हम लोग क्या किए, जो एक्सरसाइज हम लोग करते हैं, व्याकरण जो करते हैं, वो फरिखंडा के माध्यम से करते हैं। ढाल तलवार पकड़ने से क्या होता है कि हमारा शारीरिक गठन बढ़ता है।
हुँ, हुँ, हुँ।
यहाँ ढाल है तो उसके एक जो चतुर्भंगी, त्रिभंगी, ये सारे आते हैं, कोटि दस, ये सारे चीज़ आते हैं। जैसे हम लोग कुला पचड़ा करेंगे, ओत मुड़ा, दोनों तरफ ऐसे ऐसे पैर करेंगे तो वो कटी देश हमारा ठीक होगा।
हुँ, हुँ। बिल्कुल, तो मतलब एक तो जैसा हमने कहा कि पौराणिक कथाओं से बहुत प्रेरित है और मानव जीवन शैली से बहुत प्रेरित है।
जी जी जी।
एक और चीज़ जो हमने देखा है, जैसा आपने कहा कि आपका भी ख़ैर बहुत बड़ा योगदान रहा था छऊ को जनजातीय महोत्सव घोषित करवाने में और आपने शुरुआत में बताया कि 1938 में हम पहली बार बाहर गए थे और विदेश से लेके देशों में बिल्कुल, 38 में गए थे और इतने वक़्त में हमने पूरी कोशिश की कि विदेशों तक के जाए और वाक़ई लेकिन अब ज़रूरी है कि हमारे राज्य में भी लोग थोड़ा ज़्यादा और सजग रहें इसको लेकर।
नहीं, हमारे रॉयल ट्रूप गए थे।
तपन जी, आप हमारे स्टूडियो में जुड़े, आपने छऊ नृत्य के बारे में हमें जानकारी दी और आपका जो कंट्रीब्यूशन रहा उसके लिए हमारी तरफ से बहुत आपको आभार है, है ना? इसी के साथ हमें दीजिए इजाज़त, हम आपसे फिर मिलेंगे nayidishayein की अगली कड़ी में। तब तक के लिए जोहार, नमस्कार।
नमस्कार।